नमस्कार, आप देख रहे हैं RK Dangi चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे 4 अक्टूबर 2021 को जो अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन किया जा रहा है ऑल ओवर इंडिया में। इस वीडियो में हम बताएंगे मध्यप्रदेश के जितने भी बच्चे हैं जिन्होंने आईटीआई एससीवीटी से या एनसीवीटी से या आईटीआई के अलावा जो 10वीं और 12वीं पास किए हुए स्टूडेंट हैं उनको <clears throat> इस मेले में क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाला है वो इस वीडियो में हम पूरा बताएंगे। वीडियो चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें, जिससे कि जॉब से रिलेटेड या आईटीआई से रिलेटेड अन्य कोई भी जानकारी हम रियल टाइम में आपको वीडियो के माध्यम से उपलब्ध कराते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें मैं ये बताऊंगा जो मध्यप्रदेश में 4 अक्टूबर 2021 को आ, नेशनल अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए जो हमारे मध्यप्रदेश के बच्चे हैं जो आईटीआई पास आउट हैं, चाहे वो एनसीवीटी से हों एससीवीटी से हों, किसी भी ट्रेड से अगर उन्होंने आईटीआई किया हुआ है तो उनको क्या करना रहेगा, वो एक जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म उपलब्ध कराया गूगल फॉर्म के ज़रिए। तो मैं थोड़ा सा आपको रजिस्ट्रेशन के पहले का आपको बता दूं कि अप्रेंटिसशिप होता क्या है, इसमें आपको क्या फ़ायदा होने वाला है। जो डिफरेंट फर्म है या कंपनियां हैं जो अप्रेंटिसशिप करवाती हैं उनमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा आगे, वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अप्रेंटिसशिप के अंदर क्या रहता है, ऑन जॉब ट्रेनिंग दी जाती है। मतलब कि कोई भी कंपनी है, रजिस्टर्ड कंपनी है, ऑल इंडिया लेवल की हो, चाहे आपकी राज्य की कंपनियाँ हों, लेकिन वो Apprenticeship Portal पर रजिस्टर्ड कंपनियाँ हैं, वो इस <clears throat> अप्रेंटिसशिप करवाती हैं, 11 महीने का करवाती हैं, 1 साल का करवाती हैं। उस अप्रेंटिसशिप में आपको रियल टाइम आपको कंपनी में कैसे जॉब करना रहता है। जैसे कि आप रेलवे में अप्रेंटिसशिप करेंगे तो रियल टाइम में जो वहाँ के परमानेंट एम्प्लॉई हैं उनके जैसे आपको वहाँ पर एक रियल एक्सपोजर मिलेगा, वहाँ पर सीखने को मिलेगा, आपको काम करने को तरीका काम काम करने को मिलेगा और कंपनियों को मैन पावर उपलब्ध आप कराएंगे। क्योंकि आईटीआई के जो स्किल्ड स्टूडेंट रहते हैं वो रेडी टू जॉब रहते हैं, तो उनको ये यहाँ पर काफ़ी बेनिफिट मिल जाता है। क्योंकि ये ट्रेनिंग के साथ साथ आपको स्टाइपेंड मतलब कि कुछ एक तनख्वाह भी मिलती है, जो एज एन एवरेज 7,000 के आसपास तनख्वाह आपको मिलती है अलग अलग कंपनीज़ में। लेकिन ये अप्रेंटिसशिप करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये 11 महीने में आपको इंडस्ट्री का रियल आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा। जब आगे कंपनी क्या करेगी, जब भी कोई वैकेंसी निकालेगी परमानेंट जॉब के लिए तो वो आपको प्रेफरेंस देगी। जैसा कि रेलवे ने 20% रिजर्व कर दिए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में, बाकी सारी कंपनियों का भी आगे से आपके लिए कुछ ना कुछ सीटें रिजर्व कर देंगी, तो वहाँ पर आपको बहुत बड़ा बेनिफिट हो जाएगा। इसके लिए देखिएगा, मैंने आपको ये तो सुविधा बता दी, फीस कितनी मिलती है आपको, स्टाइपेंड कितना मिलता है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये जो रोजगार <clears throat> से रिलेटेड अप्रेंटिसशिप मेला है 4 अक्टूबर को 10 बजे मध्यप्रदेश के सभी जिलों के अंदर जो आईटीआई है, नोडल आईटीआई जिसको बोलते हैं, या ज़िले का जो मुख्य आईटीआई है वहाँ पर, या हो सकता है उस आईटीआई ने कोई दूसरी जगह चुनी हो, वहाँ पर ये अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन किया जाएगा सुबह 10 बजे से शाम को 5 बजे तक। अब इसमें आ, अब इसको देखिएगा, ये और भी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल क्यों हो जाएगा, क्योंकि कंपनियां भी बहुत सारी हैं, वो अलग अलग अप्रेंटिसशिप करती हैं एक जगह दो जगह जाके, तो लेकिन एक साथ सारी कंपनियां आ जाएंगी और एक साथ सारे बच्चे आ जाएंगे जिनको अप्रेंटिसशिप करना है, तो वो कंपनी अपने हिसाब से अपने बच्चों को सिलेक्ट कर लेगी, उसको किस तरह के बच्चे चाहिए, किस ट्रेड के चाहिए। और इसमें क्या हो जाता है, कुछ बच्चे बार बार हर कंपनी में सिलेक्ट हो जाएंगे, वो भी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। अब तो एक साथ आपको बहुत अच्छा चांस है, जैसे आपके कभी कम परसेंट रहती हैं तो फिर आपको समस्या आती है उसमें अप्रेंटिस में सिलेक्शन में, तो यहाँ पर आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। इसके लिए देखिएगा स्टाइपेंड और मैंने कुछ बता दिया आपको। आपको अगर मध्यप्रदेश के आप सभी जो भी बच्चे हैं अपने ऑल ओवर एमपी में, चाहे S C V T N C V T के हों, उनको क्या करना है, गूगल फॉर्म प्रोवाइड किया गया है। तो दोस्तों गूगल फॉर्म ही आपका आवेदन करने का तरीका है, मतलब ये गूगल फॉर्म आप भरेंगे और सबमिट कर देंगे, मतलब कि आपने आवेदन कर दिया है और आप अपना ज़िला और आपकी जो भी डिटेल है वो आपकी जहाँ पर भी जो अप्रेंटिसशिप मेला है वहाँ पर पहुँच जाएगी वो जानकारी। वहाँ से आपको अपने डॉक्यूमेंट वगैरह, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, आईटीआई के certificate, Aadhaar card, voter ID, जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं इस अप्रेंटिस के लिए, वो सारे ओरिजिनल और फोटोकॉपी लेके और अपना फोटोग्राफ लेके आपको ज़रूर जाना रहेगा समय पर। वहाँ पे आपको अन्य जानकारियाँ भी मिल जाएंगी, डायरेक्ट कंपनी आपसे बात करेगी। और ये हमने जानकारी दे दी। अब ये फॉर्म के लिए जैसे देखिएगा गूगल फॉर्म ये बना हुआ है, ये इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, डिस्क्रिप्शन में भी मैंने गूगल फॉर्म की लिंक दे दी है, वहाँ से मेरा RK Dangi टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर भी मैं आपको ये उपलब्ध करा दूंगा लिंक। और मेरे को कमेंट्स करके भी आप अगर किसी को कोई अन्य समस्या हो तो वो भी पूछ सकता है। चलिए, ये जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये इस तरीके से फॉर्म खुल जाता है। इसके बाद फिर आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो कुछ एक फील्ड है जिसमें जानकारी उम्मीदवार का मूल विवरण, तो इसमें आपको क्या डालना रहेगा, अपना नाम डालना रहेगा, जैसे your answer यहाँ आपको लिखना रहता है अपनी जानकारी, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपनी जानकारी सही भरें, जन्म तिथि आप यहाँ से चुनेंगे, सब चीज़ें आप चुन लेंगे यहाँ से। फिर जेंडर आपको चुनना है, गृह जिला आपको, ये आधार नंबर है, मोबाइल नंबर है, वैकल्पिक मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी है, ये सारी चीज़ें। ईमेल आईडी नहीं है तो आप बना लीजिए। और आपका क्वालिफिकेशन है, आपने आईटीआई नहीं भी किया है, 10वीं 12वीं पास है, स्नातक है, कोई भी आपने कर रखा हो, ये सभी इस अप्रेंटिस मेले में एलिजिबल है। तो ये सारी डिटेल आप भरने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको अपने ज़िले के अंदर जो भी आपका गृह जिला आपने चुना है वहाँ पर आप इस मेले में जाके आपका साक्षात्कार जहाँ पर जो भी फेस होंगे इंटरव्यू के, वो आपको फेस करना है। तो हंड्रेड परसेंट इसमें आपको जॉब मिल जाएगी। सबसे बड़ा है जो यूथ है हमारा, वो ज़रूर इस मेले में भाग ले। जितने भी मध्य प्रदेश के जितने भी बच्चे हैं, चाहे वो दसवीं बारहवीं पास हों, आईटीआई पास हों, तो सभी इस मेले में ज़रूर भाग लें। जॉब करना, अप्रेंटिसशिप करना नहीं करना एक अलग बात है, लेकिन आप मेले में ज़रूर जाके पार्टिसिपेट करें। वहाँ आपको बहुत ही शानदार एक्सपीरियंस मिलने वाला है और आपको लगेगा आप हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई कंपनी में अप्रेंटिसशिप के लिए सिलेक्ट होंगे। All the best. आज की वीडियो में इतना ही। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।